नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ली जा रही हैं आपकी। और इसमें आपने देखा होगा कि हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देखा हुआ है, फिर उसके बाद हम लोग मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं। और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो आप लोग सल्तनतकालीन राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्था देखते हैं ना, उस पर एक विस्तार से बात की हुई थी, उसका एक ओवरव्यू लिया हुआ था, दिल्ली सल्तनत की बात की हुई थी, समझ रहे हैं आप लोग। और याद रखिए ये सभी क्लासें आप लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदा प्रीलिम्स में पहुंचाएंगी। और इसके बाद आप लोग मॉक परीक्षा की तैयारी करते हैं ना, आप लोग अगर हिस्ट्री ऑप्शनल है तो आपकी हिस्ट्री ऑप्शनल में भी आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। क्या होगा कि आपका बेस मजबूत होगा। और बाकी वनडे एग्जाम होते रहते हैं, उनमें तो आप देखिए अगर इनको विस्तार से, इतना विस्तार से इतिहास को पढ़ते हैं आप लोग, तो मुझे नहीं लगता है कि इतिहास से कोई क्वेश्चन आपका छूटने वाला है। और इसके लिए एक स्पेशल आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसी में आपकी जितनी भी क्लासें ली जाएंगी वो सभी डली रहेंगी, वहाँ जाकर आप लोग एक एक करके देख पाएंगे। ठीक है, आज की इस क्लास में बात करेंगे हम लोग पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों के जो धार्मिक आंदोलन हुए उन पर हम लोग बात करेंगे। और देखिए धार्मिक आंदोलन चलाने का मेन उद्देश्य यही रहता था कि धर्म में आप देखिए जो बुराइयां आ जाती थी ना, उन बुराइयों को खत्म करने के लिए, समझ रहे हो आप लोग। तो इसमें आप लोग देखेंगे कि सूफी और भक्ति और सूफी आंदोलन, तो आप देखेंगे कि प्रारंभिक मध्यकाल यानी कि आठवीं सदी में भारत में हिंदू तथा इस्लाम धर्म के दो समानांतर आंदोलनों का उदय होता है, जो क्रमशः भक्ति और सूफी आंदोलनों के घोतक थे, भक्ति और सूफी आंदोलनों से संबंधित थे। और आप सभी जानते हैं कि देखिए जो भक्ति आंदोलन, भक्ति को आप देखिए सनातन धर्म से जोड़ दिया जाता है तो पहले आ जाता है, क्या आ जाता है, पहले आ जाता है। और आप देखिए कि सूफी जिसे आप लोग सामान्यतः इस्लाम धर्म से जोड़ देते हैं, ठीक है, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में इनका पूर्ण विकास होता है। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में इनका पूरा विकास होता है। इन दोनों ही आंदोलनों का इस्लाम के आगमन या भारत पर तथाकथित मुस्लिम शासन से शायद ही कोई संबंध था। भक्ति आंदोलन के बीज उपनिषदों, आप देखें भगवत गीता, भगवत पुराण आदि में मिलते हैं। तुर्की जनजीवन के काल में जब देश का जनजीवन घुटन का अनुभव कर रहा था, तब सूफी खान का खानकाह ने सामाजिक संदेश फैलाने तथा सुधारवादी राजनीति का उन्माद पैदा करने का काम किया। और इन दोनों ही समानांतर धार्मिक आंदोलनों की प्रमुख विशेषता यह थी कि इन्होंने भारतीय समाज को सिद्धांतिक विश्वासों, कर्मकांडों, जातिवाद और सांप्रदायिक घृणा और इस प्रकार की अन्य बुराइयों से मुक्त कराना था। आज के समय में आप लोग देख रहे होंगे हिंदू मुस्लिम हो रहा है, आप जातिवाद जातिवादी काफ़ी प्रथा आप लोग चल रहे हैं। आप देखते हैं कि कई दलित के आपको न्यूज़ में पढ़ते रहते होंगे कि घोड़े पे नहीं बैठने दिया जाता उनकी शादी में, आप समझ रहे हैं। और हिंदू धर्म में कई आप देखिए कि बुराइयां आ चुकी हैं, मुस्लिम धर्म में आ चुकी हैं, कई धर्मों में आ चुकी हैं। तो आप देखिए, आप धार्मिक आंदोलन चलें इन बुराइयों को ख़त्म करने के लिए, तो उस समय भी जो बुराइयां थी उन्हीं को आप देखिए ख़त्म करने के लिए ये धार्मिक आंदोलन चलाए गए थे। और ये दोनों ही आंदोलन लोकतांत्रिक आंदोलन थे और जिन्होंने जनभाषा में सामान्य धर्म का प्रचार किया। जनभाषा कहने का मतलब है कि सभी लोग उस भाषा को जानते हैं। तो मुझे लगता है कि अगर आप लोग कोई संदेश पहुंचाना चाह रहे हैं तो बेहतर वो लोग समझ पाएंगे। अब आप सोचिए कि जिस क्षेत्र में अंग्रेजी भाषा ना जानते हो उस क्षेत्र में आप अंग्रेजी बोलेंगे तो लोग वहाँ की समझ ही नहीं पाएंगे। तो वहाँ की जो सामान्य भाषा होगी, सभी की बोलचाल की भाषा होगी, उसी में आपको उन्हें संदेश देना होगा। और इन्हें इन्हें ना तो राजनीतिक संरक्षण मिला और ना ही इन पर राजनीतिक गतिविधियों का कोई प्रभाव पड़ा। प्रेम और उदारता सूफी व भक्ति आंदोलनों में मूल भाव थे। दोनों ही रहस्यवादी भावना संयुक्त रूप से व्यक्ति और समाज को की वर्ग, धर्म, धन, शक्ति और पद के अवरोधों से ऊपर उठाकर उनकी नैतिक उन्नति में योगदान देना था। फिर आप देखेंगे अगर हम लोग सूफीवाद की बात करें, इसे इसे आप लोग तसव्वुफ अथवा सूफी कह सूफीवाद कहते हैं। तसव्वुफ अथवा सूफीवाद इस्लाम को के धार्मिक जीवन की वह अवस्था है जिसमें बाह्य क्रियाओं की अपेक्षा आंतरिक क्रियाओं पर विशेष बल दिया जाता है और दूसरे शब्दों में यह इस्लामी रहस्यवाद का बोधक है। सूफी शब्द की बात करें तो सूफी सफा से निकला हुआ है। सूफी जो शब्द आप देखते हैं ना, एक किससे? सफा से निकला हुआ है। और इसके दो अर्थ होते हैं, एक तो पवित्र और दूसरा ऊन से बने मोटे कंबल से निर्मित वस्त्र। इसका सफा का मतलब ये भी होता है। और सूफी धर्म इस्लाम के अंतर्गत उत्पन्न भौतिक सुखों के प्रति एक प्रकार की प्रतिक्रिया थी। और शाह वली उल्लाह के अनुसार तसव्वुफ का उद्भव उद्भव पैगंबर मोहम्मद साहब से हुआ। उनके कुछ सहयोगी जो मदीना की मस्जिद में मस्जिद से निर्धनता एवं आत्मसंताप का जीवन निर्वाह करते थे, सूफी पीर कहलाते थे। और मदीना आप सभी जानते हैं कि मुस्लिम धर्म में एक पवित्र स्थल माना जाता है। क्या माना जाता है? स्थल माना जाता है। सूफीवाद इस्लाम के अंदर ही एक सुधारवादी आंदोलन के रूप में ईरान से शुरू हुआ था। कहाँ से शुरू हुआ था? ईरान से हुआ था। और जिसमें शिया और सुन्नी संप्रदायों के मतभेदों को दूर करने का प्रयास किया गया था। और मुस्लिम धर्म में भी आप देखेंगे कि दो भागों में एक तरह से बड़ा बटा रहता है, संप्रदाय में बटा रहता है, शिया और सुन्नी। और अगर मुस्लिम धर्म से आप में से कोई होगा तो आप लोग बेहतर बता सकते हैं उसे।
रहस्यवादियों का जन्म इस्लाम के अंतर्गत बहुत पहले ही हो गया था और यही बाद में सूफी कहलाए। प्रारंभिक सूफियों में रबी, राबिया आठवीं सदी और मंसूर बिन हल्लाज ये दसवीं शताब्दी जैसे प्रारंभिक सूफियों ने ईश्वर और व्यक्ति के, ईश्वर और व्यक्ति के बीच प्रेम, प्रेम संबंध पर बहुत अधिक बल दिया। और मंसूर हल्लाज प्रथम साधक था जिसने अपने को अनहलक मैं ही ईश्वर हूँ घोषित किया, किंतु उसकी सर्वेश्वरवादी दृष्टि के कारण उसने उनमें और परंपरावादी तत्वों के बीच संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो गई। आप सोचिए कि आज के समय में भी आप देखिए, जो जिस धर्म में आप देखते हैं बुराइयां आ चुकी है, अगर उन्हें हटाने के लिए आप अगर कोई धार्मिक आंदोलन करते हैं तो आप सोचिए कि कुछ ऐसे भी लोग होंगे जिनसे आपका विरोध होगा, समझ रहे हैं आप लोग, आपका संघर्ष होगा, आपकी लड़ाई होगी। इन परंपराओं ने अफवाहों के बल पर मंसूर को फांसी पर लटका लटकवा दिया। यानी कि अब सुने, इन्हें अपनी मौत, अपनी जान दे देकर एक तरह से आंदोलन की कीमत चुकानी पड़ी। अल गज्जाली बारहवीं सदी ने रहस्यवादी और इस्लामी परंपरावाद के बीच मेल कराने का प्रयत्न किया। सूफी विचारधारा में गुरु को आप लोग पीर कहते हैं और शिष्य को मुरीद कहते हैं। दोनों के बीच संबंध का महत्व बहुत अधिक है और प्रत्येक पीर अपना अधिकारी वली नियुक्त करता था और प्रत्येक वली सूफीवाद के विभिन्न सोपान अबूदियत, शरीयत, तरीकत, मारिकत, हकीकत आदि को प्राप्त करते हुए अंतिम स्थिति फना वफा में प्रवेश करता था। वफा की अवस्था के अंतर्गत प्रेमी, सूफी और प्रियतमा ईश्वर के बीच सभी अंतर समाप्त हो जाते थे और दोनों एक रूप में हो जाते थे। आप देखेंगे कि सूफी सिलसिला मुख्यतः दो भागों में विभाजित था। एक तो आप देखेंगे बासरा, अर्थात वे जो इस्लामी विधान सरा को मानते थे, और बेसरा अर्थात वे जो इस्लामी विधान सरा में बंधे नहीं हुए थे। एक तरह से आप कह सकते हैं कि इस्लामी विधान सरा को नहीं मानने वाले लोग थे। बेसरा अधिकतर घुमक्कड़ सूफी संत होते थे। घुमक्कड़ कहने का मतलब है कि एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहना। इब्न इब्न इब्नुल अरबी प्रथम व्यक्ति था जिसने सूफी जगत में महत्वपूर्ण वह दत उल वजूद का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। और इसका अर्थ होता है, इसका मतलब होता है ईश्वर एक है और वह संसार की सभी वस्तुओं के पीछे है। सूफी रहस्यवाद वह दत्त उल वजूद या फिर परमत्व के एक सिद्धांत की सिद्धांत से उत्पन्न हुआ था और इस सिद्धांत का प्रतिपादन शेख अहमद सरहिंदी ने किया था। सरहिंदी ने वह वह डट उल वजूद वजूद को वजूद के सिद्धांत का खंडन करके अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। आज भी तो आप लोग कहते हैं कि एक ही ईश्वर है, बस उसे कोई अल्लाह के रूप में मान रहा है, कोई आप देखिए भगवान राम के रूप में मान रहा है, कोई किसी और रूप में मान रहा है। समझ रहे हैं आप लोग। सूफी दर्शन की अगर हम लोग बात करें तो सूफी केवल एक ईश्वर में विश्वास करते हैं कि एक ही ईश्वर है और उनके अनुसार ईश्वर एक है और सब कुछ सब कुछ ईश्वर में है और उसके बाहर कुछ भी नहीं है। सब कुछ त्याग कर प्रेम द्वारा ईश्वर को प्राप्त किया जा सकता है। आप लोगों से ही पूछते हैं, आप सोचिए कि जब हमारी धरती पर ईश्वर के नाम ही नहीं आए हुए थे, उस उस समय आप देखिए कि मनुष्य आ चुका था और मनुष्य से पहले ही आप देखिए पृथ्वी आ चुकी थी। तो आप समझिए कि ये तो नाम हम लोगों ने आगे चल के दिए हुए हैं। मुस्लिमों को आप देखिए कि जो मुस्लिम आए, बाहरी आक्रमणकारी आए, उन्होंने मुस्लिम में आप देखिए ईसा जो भी अल्लाह नाम दिया, और आप देखिए उससे पहले सनातन धर्म आया, और देखिए सनातन धर्म से तो एक सीधा सा कह देते हैं लोग कि धर्म को हमने बनाया, भगवान को हम लोगों ने बनाया, भगवान ने हमको नहीं बनाया, समझ रहे हैं। और भगवान ने बनाया तो कह देते हैं कि एक ही भगवान होता होगा जिसने पूरी धरती को बनाया होगा, उसके अलग अलग हम लोगों ने नाम रख लिए हैं, और इसलिए वे सर्वेश्वरवादी माने जाते हैं। अधिकांश सूफी सिलसिलों में राजसत्ता और सांसारिक वस्तुओं के प्रति कोई आकर्षण नहीं होता है, कोई मोह माया नहीं होती है। सूफी विचारधारा में तर्क ये दुनिया का अर्थ उद्बुद्ध विषय है, और सूफी संत कुरान की मूल मूल आधार में विश्वास करते थे। उनका जीवन बहुत सादा होता था और ईश्वर की प्राप्ति के लिए उन्होंने दस बातों का पालन करना आवश्यक बताया। तौबा, इसमें तौबा का मतलब होता है कि बुरे कर्मों के प्रति झोभ, और वारा, इसका मतलब होता है अपरिग्रह, जुहूद करुणा, फकर ये निर्धनता, सब बर्दाश्त, सुकर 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 का मतलब होता है कि एहसानमंद, खौफ भय डर, राज आशा, तवालुक संतोष, और रिजा ईश्वर को आत्मसमर्पण, ईश्वर को आत्मसमर्पण। आईने अकबरी में अबुल फजल ने चौदह सूफी सिलसिलों का उल्लेख किया हुआ है। इसमें आप देखेंगे चिश्ती, सोहरावर्दी, कादिरी कादिरी, नक्शबंदी अत्यंत प्रसिद्ध रहे हैं। वासरा इस्लामी विधान मानने वाले सिलसिला में केवल दो ही उत्तर भारत में अधिक प्रचलित हुए। ये सिलसिले थे चिश्ती और सोहरावर्दी। कौन कौन से? चिश्ती और सोहरावर्दी। प्रमुख संप्रदाय उनके संस्थापक देख लीजिए आप लोग, जैसे ये संप्रदाय हो गए और ये इनके संस्थापक हो गए। चिश्ती संप्रदाय ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती, ये बारहवीं सदी की बात है। अगर आपसे पूछे कि direct questions one day exam में तो इस तरह के पूछ लेता है कि चिश्ती संप्रदाय के संस्थापक कौन थे, तो याद रखिए ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती। सोहरावर्दी संप्रदाय शिहाबुद्दीन सोहरावर्दी, ये बारहवीं सदी की बात है। कादिरी संप्रदाय शेख अब्दुल कादिरी जिलानी जिलानी, ये सोलहवीं सदी की बात है। सत्तारी संप्रदाय शाह अब्दुल्ला सत्तारी, ये पंद्रहवीं सदी की बात है। फिरदौसी संप्रदाय बदरुद्दीन और नक्शबंदी संप्रदाय ख्वाजा बाकी बिल्लाल, ये सोलहवीं सदी की। कंदरी कलंदरिया संप्रदाय नजमुद्दीन कलंदर, ये भारत में। मदारिया संप्रदाय शेख बहिरुद्दीन शाह मदार, ये सोलहवीं सदी में। रोशनिया संप्रदाय मियाँ वजायद अंसारी। महादवी संप्रदाय सैयद मोहम्मद माधी, इन सभी को संस्थापकों को याद जरूर रखिएगा, ठीक है। सूफी सिलसिले देख लीजिए, इसमें आप देखेंगे सबसे पहले चिश्ती संप्रदाय। सैयद मोहम्मद हाफिज के अनुसार चिश्ती भारत का सर्वप्रथम प्राचीन सूफी सिलसिला है और ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती सन ग्यारह सौ बानवे में शिहाबुद्दीन गौरी की सेना के साथ भारत आए थे और बाद में इन्होंने चिश्तिया परंपरा की नींव डाली थी। भारत में इन्होंने बहुत से हिंदू रीति रिवाजों को अपना लिया था और चिश्तियों की प्रकृति उदार थी और ईश्वर प्रेम और मानव की सेवा उनके प्रमुख सिद्धांतों में से एक थे कि ईश्वर से प्रेम करिए और मानवता की मानव की सेवा करिए, यानी कि इंसानियत रखिए। और इस सिलसिले में कि सूफी संत हिंदू योगियों योगियों की भांति जीवन व्यतीत करते थे और वे अद्वैतवाद की परंपरागत नियमों में विश्वास रखते थे और निजी संपत्ति के खिलाफ थे और वे क्षमा में विश्वास रखते थे कि क्षमा मांग लीजिए, क्षमा कर दीजिए, और निजी संपत्ति अपने पास कोई संपत्ति इकट्ठी नहीं करते थे। आज के समय में तो आप देखिए कि जो भी संत हैं, महात्मा हैं, जो इस तरह के आप देखिए धर्म गुरु हैं, उनके पास सबसे ज़्यादा संपत्ति देखने को मिलेगी, वो किसी भी धर्म के लोग हों। मोइनुद्दीन चिश्ती ने अजमेर में अपना अपना निवास स्थान बनाया और उनकी समाधि अजमेर में ख्वाजा साहब के नाम से प्रसिद्ध दरगाह है। और उनके बाद ख्वाजा बख्तियार काकी सुल्तान इल्तुतमिश के समकालीन थे और इन्होंने बाबा फरीद को चिश्तिया परंपरा में दीक्षित किया था। और शेख फरीदुद्दीन गंज ए शंकर 1175 से लेकर 1265 में इसी सिलसिले के थे, जो सिख परंपरा में बाबा फरीद के रूप में प्रसिद्ध थे। बाबा फरीद के कारण चिश्तिया सिलसिले को भारत में लोकप्रियता मिलती है और बाबा फरीद का सबसे महत्वपूर्ण योगदान रचनाओं रचनाओं में है जो गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित हैं। बाबा फरीद बलबन के दमान थे। किसके? बलबन के। आप लोग दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ते हैं ना, बलबन के बारे में, उसी की बात हो रही है। चेल्सी चिश्ती संतों में सबसे प्रसिद्ध निजामुद्दीन औलिया थे 1230 से लेकर 1325 ईस्वी तक। और न, और नसरुद्दीन चिराग ए दिल्ली, इनकी मृत्यु 1356 में हो गई थी। ये संत जनता के ये संत जनता के जनता के निम्न वर्गों में, जिनमें हिंदू भी शामिल थे, मुक्त रूप से मिलते जुलते थे। और निजामुद्दीन औलिया तुगलक सुल्तान ग्यासुद्दीन तुगलक के समकालीन थे। ग्यासुद्दीन तुगलक ने औलिया की अतिशय लोकप्रियता से भयभीत होकर उन्हें दिल्ली छोड़ने का आदेश दिया था। औलिया को महबूब ए इलाही, ईश्वर का प्रेमी की लोकप्रिय उपाधि भी मिली थी। औलिया के सबसे प्रिय शिष्य थे अमीर खुसरो। और खुसरो ने अपने पीर यानी कि गुरु की मृत्यु का समाचार सुनकर दूसरे दिन ही प्राण त्याग दिए थे।
आप लोगों ने एक तरह से महबूबा के बारे में ये सुनते हैं, कई ऐसे आशिक हुए कि जिन्होंने अपने प्रेमी की मौत के बाद आप देखिए कि अपने प्राण त्याग दिए। लेकिन आप सोचिए कि ऐसा शिष्य आप पहली बार सुन रहे होंगे कि जिसने इतना लगन था अपने गुरु से कि आप देखिए कि गुरु की डेथ होती है, उसके कुछ ही समय के बाद आप देखिए वो अपने प्रया प्राण त्याग देता है, दूसरे दिन ही अपनी मौत एक तरह से उसकी हो जाती है। और खुसरो को उसी स्थान पर दफनाया गया था जहां इनके गुरु को दफनाया गया था। निजामुद्दीन औलिया ने योग की प्राणायाम पद्धति इस हद तक अपनाई कि उन्हें योगी योगी सिद्ध कहा जाने लगा। आप लोगों की एक और बात बता देता हूँ, इस बात को आप लोग हमेशा याद रखिएगा और अपने बच्चों को हमेशा अपने परिवार में जो भी मेंबर हैं उन्हें हमेशा सिखाइएगा। कोई भी धर्म हो, किसी भी धर्म का कोई भी धर्म गुरु हो, अगर आपको दूसरे धर्म में से नफरत करने की शिक्षा दे रहा है, दूसरे लोगों से नफरत करने की शिक्षा दे रहा है, तो वो धर्म गुरु हो ही नहीं सकता है। वो धर्म के बारे में कुछ जानता ही नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आपका धर्म कभी भी मारने की, किसी से नफरत करने की, किसी दूसरे धर्म से नफरत करने की इजाज़त देता ही नहीं है। आपका धर्म यही कहता है कि आप ईश्वर को मानिए और आप इंसानियत बनाए रखिए। अगर आपके सामने कोई भी व्यक्ति मदद के लिए खड़ा है, आप उस स्थिति में हैं कि मदद कर सकते हैं, तो आपको मुझे लगता है कि करना चाहिए, फिर चाहे वो सामने वाला व्यक्ति किसी भी धर्म से हो, आपका कोई भी धर्म हो। नसरुद्दीन चिराग ए दिल्ली एक चमत्कारी संत थे, उन्होंने तौहीद ए वजूदी की रचना की थी और चिराग ए दिल्ली के उत्तराधिकारी सैयद मोहम्मद गैसुदराज उपाधि थी बंदा बंदान वाज, ईश्वर के प्राणियों के हितैषी। बहमनी सल्तनत की स्थापना हो जाने के बाद कर्नाटक में गुलबर्गा में आकर ये बस जाते हैं और दक्षिण में सूफी सिलसिले की नींव शेख बुरहानुद्दीन गरीब ने रखी थी। तो ये भी क्वेश्चन पूछ लेगा कि दक्षिण में सूफी सिलसिले की नींव किसने रखी थी? ये थे शेख बुरहानुद्दीन गरीब थे, जो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। उन्होंने दौलताबाद को अपनी स्थायी निवास बनाया था और चिश्ती संप्रदाय से प्रभावित होकर बंगाल के शासक हुसैन शाह ने अपना प्रसिद्ध सत्यपीर आंदोलन प्रारंभ किया था। और फिर आपका आता है सोहरावर्दी संप्रदाय। ये बगदाद के शिक्षक सिहाबुद्दीन सिहाबुद्दीन सोहरावर्दी इस सिलसिले के संस्थापक थे और भारत में इस सिलसिले को लोकप्रिय बनाने का श्रेय उनके शिष्य बहा बहाउद्दीन जकारिया तथा जलालुद्दीन तबरेजी को है। सोहरावर्दी का मुख्यालय मुल्तान था और इसके अतिरिक्त यह सिंध पंजाब में भी फैला हुआ था। चिश्तियों के विपरीत इस पंथ के संत बहुत आराम की जिंदगी व्यतीत करते थे और वे राजनीतिक संपर्क द्वारा अपने कार्यों को उचित ढंग से करना चाहते थे। उन्होंने राजकीय पद जैसे शेख उल इस्लाम, सद ए विला विलायत आदि स्वीकार भी किए। यानी कि कहने का मतलब अब इनका राजनीति में दिलचस्पी आने लगी। अब आप सोचिए कि राजनीति में भाग लेने लगे और आप देखिए कि आराम की ज़िंदगी फरमाने लगे एक तरह से।
बहाउद्दीन जकारिया ने कुबाचा के विरुद्ध इल्तुतमिश को सहायता दी थी और इसी कारण इल्तुतमिश ने उन्हें शेख उल इस्लाम की उपाधि भी दी थी। हमीउद्दीन नगौरी इस सिलसिले के प्रसिद्ध संत थे। एक तरह से आज के आप लोग धर्मगुरुओं को ले लीजिए, आज आप देखिए धर्मगुरु राजनीति में भी प्रवेश कर चुके हैं। आप देखिए वीआईपी कारों में चलते हैं, वीआईपी जिंदगी जीते हैं। फिर आप देखेंगे कादेरी, कादेरी संप्रदाय आता है। यह इस्लाम में प्रथम रहस्यवादी पंथ था। इसकी स्थापना शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने की थी और भारत में इस सिलसिले की शुरुआत सैयद मोहम्मद जिलानी ने की थी और इस सिलसिले के सबसे प्रसिद्ध संत शेख मीर मोहम्मद मियाँ मीर थे। शाहजहां का ज्येष्ठ पुत्र दारा शिकोह कादिरी सिलसिले का अनुयायी था और उसने लाहौर में मियाँ मीर से भेंट की थी और जब मियाँ मीर की मृत्यु हो गई तो दारा मुल्ला शाह बदख्शी नामक, नामक उनके उत्तराधिकारी का शिष्य बन गया था। फिर आप देखेंगे कि आपका सत्तारी सिलसिला आता है। लोधी काल में शाह अब्दुल्ला ने इस सिलसिले की स्थापना की थी और मोहम्मद गौस ग्वालियर इस संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध संत थे। मुगल शासक हुमायूं और तानसेन मोहम्मद गौस से अत्यधिक प्रभावित भी थे। क्या थे? प्रभावित भी थे। ये सत्तारी संतों में ने हिंदू और मुसलमानों के धार्मिक विचारों तथा रीति रिवाजों में साम्य दिखला दिखलाकर उन्हें निकट लाने का यथेष्ट प्रयत्न किया। इस पंथ के सूफियों ने भी सुहरावर्दियों की भांति लौकिक सुविधाओं से पूर्ण पूर्ण आरामदायक जिंदगी व्यतीत की। और फिर आप देखेंगे कि नक्शबंदी सिलसिला आता है। ये आप देखेंगे अकबर के शासनकाल की बात है, 1556 से लेकर 1605 में छह प्रमुख सिलसिलों ने सिलसिलों में अंतिम सिलसिला का स्थापना ख्वाजा वाकी बिल्लाह बिल्लाह ने की थी। और शेख अहमद सरहिंदी इस सिलसिले के प्रसिद्ध संत थे, जो मुज मुजद्दिद आलिफ सानी के नाम से प्रसिद्ध थे। अकबर और जहांगीर के सम, समकालीन शेख अहमद सरहिंदी ने ईश्वर अल्लाह के साथ एकत्व वध वहदत उल वजूद के रहस्यवादी दर्शन का आपेक्ष किया था, उसे अस्वीकार किया था और उसके स्थान पर उसने प्रत्यक्षवादी दर्शन वहदत उल शहूद का प्रतिपादन किया था। यह सूफियों का सबसे अधिक कट्टरवादी सिलसिला था और इन्होंने अकबर की उदार नीतियों का प्रतिकार विरोध भी किया हुआ था। तो आप सभी जानते हैं कि अकबर के काल में आप देखिए कि हिंदुओं को अपना धर्म मानने की स्वतंत्रता थी और आप देखिए मुस्लिमों को अपना धर्म मानने की स्वतंत्रता थी। हर धार्मिक जो भी व्यक्ति थे वो अपना धर्म मान सकते थे और उसके शासन में भी आप देखिए सभी की भागीदारी थी। तो आप समझ सकते हैं कि इन्हें वो स्वीकार नहीं थी, इसका इन्होंने विरोध भी किया हुआ था।
दो उप सिलसिले संप्रदाय फिरदौसी तथा सत्तारी सोहरावर्दी पेशाखा के रूप में बिहार और बंगाल में सक्रिय थे। सूफी विचारधारा से फिर ऋषि आंदोलन कश्मीर में नसरुद्दीन ऋषि द्वारा चलाया गया था। फिर आप देखेंगे कि आपका भक्ति आंदोलन आता है और भक्ति आंदोलन हिंदुओं का सुधारवादी आंदोलन था, जो आप देखें कि हिंदू या आप सनातन धर्म आप लोग कह देते हैं, इसमें जो गड़बड़ियाँ आ चुकी थी, जो बुराइयाँ आ चुकी थी, उसमें सुधार करने के लिए ये आंदोलन चलाया गया था। इसमें ईश्वर के प्रति असीम भक्ति, ईश्वर की एकता, भाईचारा, सभी धर्मों की समानता और जाति व कर्मकांडों की भर्त्सना की गई है। एक तरह से बुराई की गई है। आप कहिए कि इसे खत्म करने की बात की गई है ना। जातिवादी कोई जातिवाद, क्या जातिवाद होता है? आप देखिए कि एक ही तरह से जन्म लेते हैं, खून भी एक ही रहता है। कभी ब्लड Bank में तो हम लोगों ने जाकर ये नहीं कहा है कि हमें इस जाति का खून चाहिए, समझ रहे हैं? ऊपर वाले ने कोई हमें भेदभाव नहीं बनाया, वो तो नीचे वालों ने भेदभाव खड़ा कर दिया। भक्ति का शाब्दिक अर्थ होता है कि ईश्वर के प्रति अहेतुक प्रेम और पूर्ण शरणागत की स्थिति, यानी कि ईश्वर के प्रति पूरी तरह से अपना भाव प्रकट करना, एक तरह से उनकी शरण में चला जाना। भक्ति के आरंभिक बीज उत्तर भारत में वेद और उपनिषद के विचारों में भी ढूंढे जा सकते हैं। इसका इसका वास्तविक विकास वेदोत्तर साहित्य में भी देखा जा सकता है। वैदिक युग के पश्चात आप देखेंगे ब्रह्मा, विष्णु, महेश जैसे निजी देवताओं का की परिकल्पना विकसित होने लगी। फिर इन्हीं के इर्द गिर्द भक्ति भावना का विकास हुआ। उधर बौद्ध धर्म में भी बोधिसत्व की परिकल्पना विकसित हुई और बोधिसत्वों की उपासना आरंभ हो गई। रामायण तथा महाभारत जैसे ग्रंथों में ज्ञान तथा कर्म के साथ भक्ति को भी स्वीकार किया गया। और फिर आप देखेंगे भक्ति की विस्तृत व्याख्या भगवत गीता नामक ग्रंथ में आपको मिलेगी और इसमें भक्ति मार्ग की श्रेष्ठता बताई गई है। किंतु उत्तर भारत में गुप्तकाल के पश्चात भक्ति भावना का अवसान होने लगा और तंत्रवाद की प्रवृत्ति प्रबल हो गई। छठी शताब्दी यदि शताब् सात छठी सातवीं सदी में दक्षिण भारत में पल्लव शासकों के अंतर्गत भक्ति की गूंज सुनाई दी और इसने एक जन आंदोलन का रूप ले लिया। दक्षिण में भक्ति के आरंभिक प्रयोगकर्ता अलवार अलवार और नयनार संत थे और इस काल तक भक्ति के दो रूप विकसित हो गए थे। एक रूप था दास भाव की भक्ति और दूसरा था सांख्य भाव की भक्ति। दूसरे प्रकार की भक्ति में सेवा की जगह प्रेम पर विशिष्ट बल दिया गया था। किस पर? प्रेम पर। और अलवार और नयनार संतों पर इस भक्ति का प्रभाव पड़ा था। अधिकतर अलवार और नयनार संत निचली जातियों से आए थे और समकालीन स्रोतों में अलवार और नयनार संतों की संख्या क्रमशः बारह और तिरसठ बताई गई है। इन संतों में जाति व्यवस्था के प्रति एक अवज्ञा का भाव था, इसलिए आरंभ में भक्ति आंदोलन ने धार्मिक समानता के साथ साथ सामाजिक समानता की भी मांग उठाई और इनमें इनमें आप देखेंगे ब्राह्मणवादी तत्वों का प्रवेश हुआ। पहले संत आए, उसके पश्चात आचार्यों का आगमन हुआ और ये आचार्य ब्राह्मण थे और इन्हीं आचार्यों में रामानुजाचार्य थे और जिन्होंने भक्ति की को एक नई दिशा दी और उन्होंने जन आंदोलन की इस परंपरा को वेद की परंपरा से जोड़ दिया। इस प्रकार भक्ति आंदोलन की आरंभिक क्रांतिकारिता लुप्त हो गई और इसमें भी एक प्रकार की रूढ़िवादिता घर करने लगी। अब भक्ति आंदोलनों ने वर्ण व्यवस्था से अपना संबंध जोड़ लिया और रामानुज ने विशिष्टाद्वैतवाद चिंतन के माध्यम से भक्ति आंदोलन की दार्शनिक पृष्ठभूमि स्पष्ट कर दी और इस प्रकार परिवर्तित भक्ति भक्ति आगे ब्राह्मण पंथ का महत्वपूर्ण अस्त्र बन गई और जिसमें आप देखेंगे कि जिसके माध्यम से जैन और बौद्ध ग्रंथों के साथ मुकाबला करना संभव हुआ। और भक्ति आंदोलन ने मंदिर एवं मूर्ति पूजा को प्रोत्साहन प्रोत्साहन दिया। मंदिरों को समकालीन शासकों द्वारा भी समर्थन मिला, क्योंकि मंदिर तथा पुरोहित वर्ग के माध्यम से शासक वर्ग के लोगों लोगों भी अपनी स्थिति मजबूत कर रहे थे। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि भक्ति आंदोलन सफल ही नहीं हुआ, वरना आप सोचिए कि आज जाति प्रथा आप लोग देखते हैं, जो इस तरह का भेदभाव देखते हैं, ये होता ही नहीं, इसमें भी कुछ कमी रह गई। फिर आप देखेंगे तेरहवीं सदी तेरहवीं सदी के पश्चात भक्ति आंदोलन का प्रसार उत्तर भारत की ओर होता है और उत्तर भारत में भक्ति का एक नवीन रूप विकसित हुआ। इसे हम निर्गुण भक्ति के रूप में जानते हैं। निर्गुण भक्ति अपने स्वरूप में दक्षिण एवं उत्तर की सगुण भक्ति से पृथक थी और इस प्रकार से निर्गुण भक्ति का आधार महाराष्ट्र में तैयार हो गया था और इसकी आरंभिक अभिव्यक्ति महाराष्ट्र महाराष्ट्र धर्म के रूप में हुई। महाराष्ट्र के संतों में आप देखेंगे ज्ञानदेव, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, रामदास, समर्थ आदि प्रमुख थे। और यज्ञ भी अधिकतर मराठा संत विठोबा कृष्ण के एक रूप में पुज, के पुजारी थे, किंतु इनका दृष्टिकोण निर्गुण था। और आप देखेंगे कि भक्ति एवं नामपंथ के सहयोग से निर्गुण भक्ति का विकास होता है। महाराष्ट्र धर्म ने कठोर जाति व्यवस्था का विरोध किया और इसमें एक प्रकार से सामाजिक गतिशीलता को बल प्रदान किया। महाराष्ट्र धर्म में मराठी लोगों को एक सामान्य सांस्कृतिक सांस्कृतिक पहचान दी और आगे चलकर एक स्वतंत्र मराठा राज्य की स्थापना संभव हो चुकी है। आप आगे जाके मराठा राज्य के बारे में पढ़ते हैं ना, उसी की बात हो रही है। उत्तर भारत में आप देखेंगे भक्ति के दो रूप अभिव्यक्त अभिव्यक्त हुए, निर्गुण भक्ति और सगुण भक्ति। सगुण भक्ति की दो उपधाराएं थीं, एक राम भक्ति और एक कृष्ण भक्ति। राम भक्त राम को मानने वाले, कृष्ण भक्त कृष्ण को मानने वाले। निर्गुण भक्ति के प्रमुख संत कबीर और नानक थे और कबीर के चिंतन पर नाथ पंथ, इस्लाम के एकेश्वरवाद, सूफी चिंतन का प्रभाव देखा जा सकता है कि कबीर साहब एक ही आप कहते थे वो कि ईश्वर अल्लाह एक ही नाम है, समझ रहे हैं आप लोग। इसमें आप देखिए राम को राम नाम नहीं दिया गया, और कृष्ण को कृष्ण ही, उनका कहना था कि एक ही है, वो अलग-अलग लोग मान ही रहे हैं। कबीर ने ब्रह्मा को निराकार रूप में पूजा की और ईश्वर के निराकार रूप की परिकल्पना नाथ पंथ से ली गई होगी और वहीं इस पर इस्लाम के एकेश्वरवाद का भी प्रभाव हो सकता है। और उसी प्रकार कबीर दास में जाति व्यवस्था के प्रति एक प्रकार का आक्रोश था और कबीर दास ने सामाजिक प्रतिरोध की पद्धति नाथ पंथ से ली। और जैसा कि हम जानते हैं कि नाथ पंथ के अनुयायी निचली जातियों से आए थे और उनमें आप देखेंगे वर्ण व्यवस्था के प्रति एक प्रकार का आक्रोश था। वहीं दूसरी ओर इस्लाम धर्म में भी जाति विरोध की भावना निहित थी और कबीर के व्यक्तित्व पर भी इसका प्रभाव पड़ता है, क्योंकि कबीर भी निचली ही जाति से आए हुए थे। कबीर ने ब्रह्मा और जीव के संबंधों को मानवीय प्रतीकों में बांधा और फिर प्रत्यक्ष अनुभूति के माध्यम से इसे व्यक्त किया और इस पर सूफियों का भी प्रभाव हो सकता है। किनका? सूफियों का भी हो सकता है। और कबीर को एक समाज सुधारक भी माना जाता है। उन्हें पंद्रहवीं सदी का मार्टिन लूथर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मार्टिन लूथर भी कहा जाता है। कबीर मुख्यतः संत थे, किंतु दोनों ने समाज सुधार में को भी प्रेरणा प्रदान की। उदाहरण के लिए उन्होंने ईश्वरीय एकता के माध्यम से मानवीय एकता का मार्ग प्रशस्त किया। दूसरे शब्दों में उनका मानना था कि अगर अल्लाह और ईश्वर एक ही हैं तो उनके अनुयायी अलग कैसे हो सकते हैं। और उसी प्रकार उन्होंने अपने निजी अनुभूति की को भी को ही सच्चाई माना और शास्त्रों की मर्यादा शिथिल हो गई और धार्मिक कर्मकाज की सीमाएं उजागर हुई। यानी कि इनका कहने का मतलब होता था कि ईश्वर एक ही है। अगर आप देखिए कि ईश्वर अल्लाह एक ही है तो इन्हें मानने वाले लोग अलग-अलग कैसे हो सकते हैं, सभी एक ही हैं। गुरु नानक भी निर्गुण भक्ति की परंपरा से जुड़े हुए थे और उनमें कबीर की तरह तीव्र आक्रोश नहीं था, आक्रोश नहीं था। उन्होंने जाति विभाजन को अस्वीकार किया। उनके मत को मानने वाले अनुयायी सिख कहलाए। क्या आज आप लोग सिख धर्म देखते हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। उन्होंने बंधुता और भाईचारा के प्रतीक के रूप में लंगर व्यवस्था की शुरुआत की और आगे चल के गुरु नानक की शिक्षा को आधार बनाकर पृथक सिख राज्य की सिख राज की स्थापना हुई है। और कबीर और नानक के अतिरिक्त निर्गुण भक्ति से जुड़े कुछ अन्य संत भी की सूचना मिलती है, सुंदरदास, मलूक दास, जगजीवन दास आदि। और एक बात और आपको बता दूं कि जो लंगर व्यवस्था चलती है ना, ये यही सिख धर्म को सबसे अलग बनाती है। इंसानियत, मानवता, सेवा पर ही ये लोग ज़्यादा बल देते हैं। समझ रहे हैं? कभी आप लोगों ने यह, ये नारा तो नहीं सुना होगा कि सिख धर्म खतरे में है। उत्तर भारत में भक्ति की दूसरी शाखा सगुण भक्ति के रूप में अभिव्यक्त हुई और सगुण भक्ति निर्गुण भक्ति में एक महत्वपूर्ण अंतर यह है कि जहां सगुण भक्ति यह मानते हैं कि ईश्वर अवतार ग्रहण करते हैं, वहीं लीला कहते हैं कि वहीं निर्गुण व्यक्ति इस बात को नकारती है। यानी कि कहने का मतलब कि सगुण भक्त हैं जो, वो कहते हैं कि ईश्वर का अवतार होता रहता है, लेकिन जो आप कहिए कि निर्गुण भक्ति के लोग हैं वो इस बात को नहीं मानते हैं। वो कहते हैं कि ईश्वर का अवतार होता ही नहीं है। वही सगुण भक्ति राम और कृष्ण के इर्द गिर्द घूम रही थी और इसे राम भक्ति और कृष्ण भक्ति के रूप में जाना गया है।
राम भक्ति और कृष्ण भक्ति को संयुक्त रूप से वैष्णव भक्ति के नाम से आप लोग जानते हैं। राम भक्ति धारा में तुलसीदास एक महत्वपूर्ण संत थे। तुलसीदास ने वर्ण व्यवस्था के साथ समझौता किया और उस, उसका समर्थन भी किया, किंतु वे वर्ण व्यवस्था को लचीला बनाने के पक्षधर थे। उन्होंने अपनी रचनाओं में परिष्कृत अवधी भाषा का प्रयोग किया था और रामचरितमानस उनकी प्रमुख रचना थी। राम भक्ति धारा से जुड़े एक अन्य प्रमुख संत थे नाथा नाथा दास थे, जिन्होंने भक्ति मार्ग की रचना की। किसकी? भक्त मार्ग की। और तुलसीदास ने रामचरितमानस की और अवधी भाषा में ये सब ग्रंथ उन्होंने लिखे थे। कृष्ण भक्ति धारा से जुड़े हुए प्रमुख संत थे वल्लभाचार्य, माधवाचार्य, चैतन्य, सूरदास, मीराबाई। मीराबाई का तो नाम आप लोगों ने कई कहानियां पढ़ी होंगी इनके बारे में। वल्लभाचार्य तथा माधवाचार्य ने क्रमशः शुद्ध शुद्धाद्वैतवाद और द्वैतवाद के माध्यम से कृष्ण भक्ति की दार्शनिक पृष्ठभूमि निर्मित की। और चैतन्य एक प्रमुख संत थे, वे बंगाल के नदिया नदिया जिले में पैदा हुए थे और वहीं उन्हें शिक्षा दीक्षा प्राप्त हुई। और चैतन्य की भक्ति पर सह सहज ज्ञान का प्रभाव था और चैतन्य की भक्ति में जो प्रेम की तीव्रता है वह उन्हें सूफियों के निकट ले जाती है। सूफियों की तरह उन्होंने भी भक्ति को प्रेम करने के लिए संगीत का प्रयोग किया और उन्होंने संकीर्तन की पद्धति पर बल दिया। उनके प्रभाव में पूर्वी भारत में भक्ति का प्रसार हुआ। और कृष्ण भक्ति से जुड़े उत्तरी भारत के अन्य प्रमुख संत सूरदास थे। उन्होंने ब्रज भाषा में सूर सागर नामक ग्रंथ लिखा था। मीराबाई ने राजस्थान भाषा राजस्थानी भाषा साहित्य को समृद्ध किया और उसी प्रकार गुजरात में नरसिंह मेहता ने गुजराती भाषा में अपनी भक्ति भावना को अभिव्यक्त किया। तो कृष्ण से जुड़े हुए कृष्ण को मानने वाले थे। लेकिन आप देखिए कि आज के समय जैसा दिखावा नहीं था इन लोगों में, समझ रहे हैं आप लोग? आज के समय तो देखिए धर्म केवल दिखावा रह गया है। अगर आपने देखा होगा अगर कोई व्यक्ति मंदिर भी जाता है तो उसकी भी सेल्फी लेकर क्या करता है, फोटो डाल देता है कि देखिए हम मंदिर को, भगवान को दर्शन देते हुए, भगवान के दर्शन लेते हुए नहीं, भगवान को दर्शन देते हुए। और दिखावा, दान दक्षिणा भी दे रहे होते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा किस तरह से वो दिखावा कर देते हैं कि देखिए हम भगवान को हम दान देते हुए। संप्रदाय हो गया, संस्थापक हो गए, इनकी मत हो गए और काल हो गए। स्मृति संप्रदाय शंकराचार्य इसके संस्थापक थे, मत अद्वैतवाद और नौवीं शताब्दी की बात है। श्री संप्रदाय रामानुज, विशिष्टाद्वैतवाद बारहवीं सदी की बात है। ब्रह्मा संप्रदाय माधवाचार्य, द्वैतवाद, आनंद तीर्थ तेरहवीं सदी की बात है। सनक संप्रदाय निम्बार्क इसके संस्थापक थे, मत इनका द्वैता द्वैताद्वैतवाद था, बारहवीं सदी की शताब्दी की बात है। रुद्र संप्रदाय विष्णु स्वामी या इन्हें वल्लभाचार्य इसके संस्थापक थे, शुद्धाद्वैतवाद और पंद्रहवीं शताब्दी की बात है। मध्य गौड़ीय संप्रदाय या फिर अचिंत भेदा भेद, ये चैतन्य महाप्रभु इसके संस्थापक थे और पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी की बात है। किसकी बात है? पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी की बात है, तो ये भी याद रखिएगा।
फिर आप देखेंगे कि आपकी भक्ति आंदोलन का योगदान क्या रहा। भक्ति आंदोलन ने उत्तर दक्षिण में, दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम तक विस्तृत क्षेत्र में सांस्कृतिक एकता प्रदान एकता प्रदान की। भक्ति की गूंज उत्तर भारत से दक्षिण में कर्नाटक, तमिलनाडु, पश्चिम में गुजरात से पूर्व में बंगाल और असम तक सुनाई दी। निर्गुण भक्ति में वर्ण ने वर्ण व्यवस्था को स्वीकार किया और यज्ञ सगुण भक्ति ने वर्ण व्यवस्था के साथ समझौता किया और फिर उसने वर्ण व्यवस्था की कठोरता को कम किया। निर्गुण संत गृहस्थ जीवन व्यतीत करते थे और उत्पादन में हिंसा हिस्सा लेते थे। उन्होंने जाति व्यवस्था का विरोध कर भारत में नवीन शिल्पों का को मान्यता दिलाई और भक्ति आंदोलन ने भारत में समन्वित संस्कृति को बल दिया। यानी कि कहने का मतलब ये है कि आप देखिए कुछ तो इन्हें मिला होगा, भक्ति आंदोलन होने का कुछ तो योगदान रहा होगा, तो उसी की बात हो रही है। भक्ति आंदोलन ने भारत में विरोधी आंदोलनों को भी प्रोत्साहन प्रोत्साहन दिया और इसके परिणामस्वरूप भारत में एक पृथक सिख राज्य की स्थापना हुई। भक्ति आंदोलन क्षेत्र ने क्षेत्रीय भाषा साहित्य को प्रोत्साहन दिया। कबीर दास हिंदवी भाषा का प्रयोग करते थे। गुरु नानक ने पंजाबी भाषा को समृद्ध किया। राम भक्त कवियों ने अवधी भाषा साहित्य को प्रोत्साहन दिया, जबकि कृष्ण भक्ति कवियों ने ब्रज भाषा को समृद्ध किया। भक्ति आंदोलन ने संगीत को भी प्रोत्साहन दिया। चैतन्य संकीर्तन प्रणाली की शुरुआत की, जबकि एक अन्य भक्ति संत स्वामी हरिदास तानसेन के गुरु रहते रहे थे। किसके? तानसेन के। महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन की अगर बात करें हम लोग तो महारा मध्यकालीन भक्ति आंदोलन के विकास तथा लोकप्रियता में महाराष्ट्र के संतों का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। महाराष्ट्र की भक्ति पंथ पंढरपुर के मुख्य देवता विठोबा या विट्ठल के मंदिरों के चारों ओर केंद्रित था। विट्ठल या विठोबा को कृष्ण का अवतार माना जाता है, इसलिए यह आंदोलन पंढरपुर आंदोलन के रूप में प्रसिद्ध है। महाराष्ट्र का भक्ति आंदोलन मुख्य रूप से संप्रदाय में विभक्त संप्रदायों में विभक्त था। रहस्यवादियों का प्रथम संप्रदाय वारकरी अर्थात पंढरपुर के विट्ठल भगवान के सोम भक्तों के रूप में, और दूसरा संप्रदाय धर धरकरी संप्रदाय या भगवान राम के भक्तों के रूप में जाना जाता है। और इस पे संप्रदाय धरकरी के अनुयायी स्वयं को रामदास आभिहित करते हैं। और विठोबा पंथ के तीन महान गुरु ज्ञानेश्वर या ज्ञानदेव, नामदेव, तुकाराम थे। निवृत्तनाथ तथा ज्ञानेश्वर महाराष्ट्र में रहस्यवादी संप्रदाय के संस्थापक थे। यह संप्रदाय आगे चलकर विकसित हुआ और नामदेव, एकनाथ, तुकाराम के हाथों में इसने विभिन्न रूप धारण किए। ज्ञानेश्वर या फिर ज्ञानदेव महाराष्ट्र के प्रारंभिक भक्त संत ज्ञानेश्वर का अभ्युदय तेरहवीं शताब्दी में हुआ था और इन्होंने मराठी भाषा में भगवत गीता पर ज्ञानेश्वरी नामक टीका समीक्षा लिखी और जिसकी गणना संसार की सर्वोत्तम रहस्यवादी रचनाओं में की जाती है। इन्होंने मराठी भाषा में अपने विचार और आदर्शों को व्यक्त किया और इनकी अन्य रचनाएं अमृतानुभव, चंग चंगदेव प्रशस्ति ये प्रमुख थी। नामदेव में आप देखेंगे तो नामदेव का जन्म एक दर्जी के परिवार में हुआ था। अपने प्रारंभिक जीवन में ये डाकू थे। क्या थे? डाकू, आप समझ रहे हैं, डाकू भी अच्छे संत बने और आजकल आप देखिए कि संत बनकर डाकू बन रहे हैं। पंढरपुर के विठोबा के परम भक्त थे और वारकरी संप्रदाय के रूप में प्रसिद्ध विचारधारा की गौरवशाली परंपरा की स्थापना इनकी मुख्य भूमिका रही। और इनके कुछ गीतात्मक पद्य गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित हैं और इन्होंने कुछ भक्ति परक मराठी गीतों की रचना की जो अभंगों के रूप में प्रसिद्ध हैं। नामदेव ने दूर दूर तक यात्रा की और दिल्ली में सूफी संतों का के वाद विवाद में भी इन्होंने भाग लिया। नामदेव ने कहा था कि एक पत्थर की पूजा होती है तो दूसरे दूसरे को पैरों में तले रौंदा जाता है। यदि एक भगवान है तो दूसरा भी भगवान है, और इसीलिए कहते हैं कि भगवान हर जगह है। एकनाथ, इनका जन्म पेनट पेनट औरंगाबाद में हुआ था और पैठन पेठन पैठन औरंगाबाद में हुआ था। इन्होंने जाति और धर्म में कोई भेदभाव नहीं किया। इनकी सह इनकी सह सहृदयता सहृदयता की कोई सीमा नहीं थी। इन्होंने प्रभु की पूजा के लिए काफी दूर से लाए गए गोदावरी के पवित्र जल को उस गधे के गले में उड़ेल दिया और पिला दिया जो प्यास से प्यास से मर रहा था। तो आप सोचिए कि कितने इंसानियत थी इनमें। इन्होंने पहली बार ज्ञानेश्वरी का विश्वसनीय संस्करण प्रकाशित करवाया। ये बहुसर्जक लेखक थे और भागवत गीता के चार श्लोकों पर लिखी गई इनकी टीका प्रसिद्ध थी। प्रतिदिन कीर्तन, भक्ति गीत गाना इनकी दिनचर्या थी। और तुकाराम तुकाराम जन्म से शूद्र थे और शिवाजी के समकालीन थे। इन्होंने शिवाजी द्वारा किए गए विपुल उपहारों को भेंट लेने से इनकार कर दिया था। इनकी शिक्षाएं अभंगों के रूप में संगीत हैं। इनकी संख्या हजारों में थी। और तुकाराम ने हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया और तथा वारकरी पंथ की स्थापना की। रामदास, इनका जन्म 1608 में होता है। इन्होंने 12 वर्षों तक पूरे भारत का भ्रमण किया और अंततः कृष्णा नदी तट पर चफाल के पास बस गए और इन्होंने एक मंदिर की स्थापना भी यहाँ की थी। तो ये आप समझ सकते हैं कि इस तरह के भी हमारे भारत ने संत देखे हैं। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु भी थे यही। इन्होंने अपनी अति महत्वपूर्ण रचना दासबोध में आध्यात्मिक जीवन के समन्वयवादी सिद्धांत के साथ विविध विज्ञानों और कलाओं के अपने विस्तृत ज्ञान को संयुक्त रूप रूप से प्रस्तुत किया। अब बात होती है कबीर की, और भक्ति आंदोलन के महान संतों में से एक थे कबीर साहब। इनका जन्म तेरह सौ अंठानवे को काशी में एक विधवा ब्राह्मण स्त्री को स्वामी रामानंद द्वारा भूलवश पुत्रवती होने का आशीर्वाद देने के फलस्वरूप हुआ।
लोक लाज के डर से ब्राह्मणी शिशु को लहरा तारा नामक तालाब के किनारे छोड़ दे आती है। वहीं अली अथवा नीरू अथवा नीमा नामक मुसलमान जुलाहा दंपति उसे उठा ले जाता है। आप समझ रहे हैं, जन्म होता है एक ब्राह्मण घर में, एक तरह से आप सोचिए ब्राह्मण परिवार में, और आप देखिए कि पालन पोषण होता है इनका कहाँ, मुसल मुस्लिम धर्म में। और आप देखेंगे उनका पालन पोषण होता है। यही बालक भविष्य में कबीर के नाम से सुप्रसिद्ध हुआ। और कबीर के बारे में और भी कई कथाएं हैं, कई कहानियां हैं। और कबीर बालकाल से ही भक्ति भाव की ओर रुचि रखते थे और अंत में उन्हें उन्होंने रामानंद के शिष्य होने का निश्चय किया। और एक दिन पहर रात रहते ही उस पं, पंचगंगा घाटी की सीढ़ियों पर जा पड़े जहां से रामानंद जी स्नान करने के लिए उतरा करते थे। स्नान को जाते समय अंधेरे में रामानंद जी का पैर कबीर के ऊपर पड़ गया और रामानंद जी चट से बोले बोल उठे, राम राम कहे। और कबीर ने इसी को गुरुमंत मान लिया और वे अपने को रामानंद जी का शिष्य कहने लगे। और कबीर स्वयं कहते हैं कि काशी में हम प्रकट भये, रामानंद चेताए, और सदगुरु के प्रताप ते मिटे गयो एओ दुख दंद। और कहे कबीरा दुविधा मिटी, गुरु मिलिया रामानंद। किंतु कुछ लोगों के अनुसार कबीर जन्म से जुलाहा थे। कबीर ने प्रसिद्ध सूफी शेख तकी से दीक्षा ली थी। कबीर पढ़े लिखे नहीं थे, जैसा कि वे स्वयं स्वीकार भी करते हैं। पढ़े लिखे ना होने के बावजूद भी आप देखिए इतने समझदार थे, इस तरह की सोच रखते थे। और मुझे लगता है कि आजकल पढ़ाई का तो आप पढ़ाई से और समझदारी से मुझे लगता है दोनों का माया, दोनों का कोई रिलेशन नहीं है। मसी कागद छुओ नहीं, कलम गहो नहीं हाथ। कबीर ने अशिक्षित होते हुए भी हिंदू मुसलमानों को अमूल्य शिक्षा प्रदान की। कबीर को राम नाम गुरु रामानंद से प्राप्त हुआ था, परंतु भविष्य में उनके राम गुरु रामानंद के राम से भिन्न हो गए। कबीर राम के संबंध में कहते हैं, क्या कहते हैं? दशरथ सुत तेहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। कबीर ने कबीर ने इस्लाम की एकेश्वरवाद के सिद्धांत को स्वीकारा। कबीर के राम से तात्पर्य निर्गुण ब्रह्मा से है। उन्होंने निर्गुण ब्रह्मा की प्राप्ति के लिए ज्ञान के अनंतर भक्ति को भी महत्वपूर्ण बताया। कबीर भक्ति के महत्व पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं, कबीर हरि की भक्ति बिन धिग जीवन संसार, धुआं केरा धूल हर जात ना लागे बार। कबीर के अनुसार धार्मिक ग्रंथों के अध्ययन से ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती है। ज्ञान तो केवल ईश्वरीय प्रेम के द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है। पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ, पंडित भया ना कोई, ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो जो पंडित होए। ये भी कबीर के ही कहना है। और इस प्रकार कबीर ने ईश्वर की की प्राप्ति के लिए प्रेम या भक्ति दोनों पर विशेष बल दिया। कबीर ने कहा है कि भक्ति द्वारा ईश्वर की प्राप्ति होती है और कबीर ने विभिन्न आडंबरों का विरोध किया था। एक ईश्वर भक्ति के साथ ही साथ समाज में विभिन्न धर्मों के बीच सामंजस्य स्थापित करने का सराहनीय प्रयास भी किया इन्होंने। कबीर ने विभिन्न धर्मों में प्रचलित कुरीतियों का विरोध किया, यानी कि विभिन्न धर्मों में जो बुराइयां थीं उनका भी विरोध किया। कबीर ने लोक भाषा में उपदेश दिए। उनकी बाड़ी संग्रह बीजक कहला कहलाता है। उनकी रचनाएं पंजाबी, राजस्थानी, अवधी, ब्रजभाषा, खड़ी बोली आदि का सम्मिश्रण है। इन्होंने सत्य, अहिंसा व सदाचार पर बल दिया। गुरु को ईश्वर से अधिक महत्व दिया और गुरु को ईश्वर से अधिक महत्व दिया। पंद्रह पंद्रह सौ ईस्वी में मगहर में इनकी मौत हो जाती है और कबीर के अनुयायी कबीर पंथी के नाम से प्रसिद्ध हुए। कहते हैं कि मगहर में जिनकी मौत होती थी उन्हें एक तरह से आप कहिए कि क्या कहते थे आप लोग, कहते हैं ना कि स्वर्ग मिलेगा। और ऐसा माना जाता है कि मगहर में मरने वाले को स्वर्ग नहीं मिलता था, नरक मिलता था। इसीलिए कबीर जी ने अपनी मौत के लिए एक स्थान चुना जहां वो अंतिम समय में मगहर चले जाते हैं कि वो भी तो देखें कि वहाँ नरक कैसा होता है। ठीक है। और ईश्वर से मुझे लगता है गुरु ईश्वर से बड़ा होता ही है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर गुरु अच्छी शिक्षा दे रहा है तो अच्छी दिशा में आप लोग बढ़ पाएंगे, वरना ऊपर से भगवान तो आपको शिक्षा देने आ नहीं रहा है। तो गुरु का महत्व बहुत बड़ा होता है। सूरदास सूर्य सूरदास भक्ति आंदोलन की सगुण धारा की कृष्ण भक्ति संतों में प्रमुख थे और उपलब्ध प्रमाणों के अनुसार इनका जन्म चौदह सौ तिरासी में रुनकता नामक ग्राम में हुआ था। कुछ विद्वान इन्हें सारस्वत ब्राह्मण तथा कुछ चंदबरदाई का वंशज मानते हैं। विद्वान उनके जन्म मांद होने पर भी मतभेद रखते हैं, क्योंकि इतना सजीव तथा स्वाभाविक वर्णन किसी जन्मांध के द्वारा संभव नहीं है। यानी कि जन्म से अंधे थे कई लोग कहते हैं, और कई लोग कहते हैं नहीं थे, क्योंकि जिस तरह से इन्होंने वर्णन किया, जिस तरह से इन्होंने लिखा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि अंधे होकर इतना अच्छा लिख सकते थे। देखिए विद्वानों का मानना है। इनके संबंध इनका संबंध स्वामी वल्लभाचार्य की से, से परंपरा से था और वल्लभाचार्य की ही प्रेरणा के फलस्वरूप इन्होंने श्रीमद् भागवत के आधार पर कृष्ण लीला को अपनी रचनाओं का आधार बनाया। सूरदास ने ईश्वर के साकार रूप को जनता के सम्मुख रखा। इनकी मृत्यु पारसौली नामक ग्राम में पंद्रह सौ तिरसठ के लगभग हो गई थी इनकी। और सूर की रचनाओं में सूर सूर सरावली, साहित्य लहरी, सूर सागर इनकी प्रमुख थी। सूरदास की ये रचना है, इन्हें भी याद रखिए, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है। इन्होंने अनेक भक्तों की भांति श्री कृष्ण को अपना इष्ट देव चुना और उन्हीं की भक्ति में लीन रहना अपना परम कर्तव्य समझा। सूर के मधुर भाव से प्रेरित होकर श्री कृष्ण के साथ राधा को भी सम्मिलित कर श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया और इन्होंने निर्गुण उन्होंने निर्गुण कौन देव को वासी कहकर सगुण मार्ग को अपनाया और श्री कृष्ण की भक्ति में लग गए। ऊधो मन नहीं दस बीस और एक हो तो सो गयो श्याम संग को आराधि ईस। इस प्रकार सूरसागर ने ईश्वर की आराधना न कर अपने को श्री कृष्ण की भक्ति में लीन कर लिया। इन्होंने कृष्ण की बाल लीलाओं का बहुत ही सुंदर वर्णन भी किया। फिर आप देखेंगे तुलसीदास आते हैं और इनका जन्म चौदह सौ संतानवे में संवत पंद्रह सौ चौवन में बांदा के राज, राजापुर नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे था और माता का नाम हुलसी था, जैसा कि रहीम के दोहे से प्रकट होता है। सुरतीय नरतीय नाग, ना, नागतीय सब चाहत अस होए, गोद लिए हुलस, हुलसी किरे तुलसी रतो रतो सुत होए। इनका विवाह दीनबंधु पाठक की पुत्री रत्नावली से होता है। किनका? तुलसीदास का। और यह कहा जाता है कि विवाह के पश्चात यह सांसारिक सुख प्राप्ति में लीन हो गए और यह पत्नी से अत्यधिक प्रेम करने के कारण उसे अलग नहीं छोड़ते थे। इस पर इसकी इनकी एक पत, इनकी पत्नी ने कुछ कहा था। कह सकते हैं कि आप लोग कि ये इतना प्यार में पड़ गए थे, समझ रहे हैं आप लोग। और उसी में इनकी पत्नी ने, इस पर भी आप देखिए कई कहानियां हैं। एक कहानियां बड़ी चर्चित है। अब आप देखिए कि कई लोग मान, मानेंगे इसको, नहीं मानेंगे। कहते हैं कि इनकी पत्नी जब कहते हैं ना माँ बाप के घर चली जाती, जिसे आप लोग मायका कह देते हैं, और जहाँ सासदी होती है उसे सासरा कह देते हैं एक तरह से, तो वहाँ चले जाते हैं। तो कबीर जी, कौन? कबीर जी नहीं, कबीर जी को काहे को बदनाम कर रहे हैं, तुलसीदास जी जाकर अपनी अपने एक तरह से जहाँ पत्नी का घर होता है, माँ बाप रहते हैं, जिसे आप लोग ससुराल बोलते हैं, ससुराल जाते हैं और कहते हैं कि रात में जाते हैं तो नदी में बाढ़ आई हुई थी और कहते हैं कि आप देखेंगे कि उस समय वहाँ नाव माव कुछ था ही नहीं, तो ये क्या करते हैं कि एक मुर्दे को मुर्दे को नाव समझकर ये चले जाते हैं, नदी पार कर जाते हैं। और उसके बाद आप देखिए ये घर जाते हैं तो इन्हें लगता है कि इनके घर पर आप गेट रात में तो कोई खोलेगा नहीं, तो इन्हें लगता है एक सांप जा रहा था ऊपर, तो ये उसे रस्सी समझ लेते हैं कि हमारी पत्नी ने हमारे हमें अंदर आने के लिए रस्सी दी हुई है, तो सांप के भरोसे चढ़ जाते हैं और ये अपनी पत्नी के पास पहुंचते हैं। तो मदन पत्नी इन्हें डांटती है, फटकारती है और इनकी आंखें खुलती हैं। तो लाज ना लागत आपको दोहें आयु साथ, धिक धिक ऐसे प्रेम को कहा कहा कहो मैं नाथ। अस्थि चरम मय देहमम तामे जैसी प्रीति, जैसे जो तैसी जो श्री राम है होती ना तो वह भीति। स्त्री की फटकार सुनकर तुलसी ने सांसारिक सुखों को त्याग कर राम की भक्ति में अपने को लीन कर लिया। इनकी मृत्यु 1523 में संवत 1680 में हो जाती है और इनकी रामचरितमानस अथवा रामायण, गीतावली, कवितावली, विनयपति का प्रमुख रचनाएं हैं।
और तुलसीदास ने ईश्वर के सगुण रूप को स्वीकार किया। उन्होंने राम को ईश्वर का अवतार मानकर राम की भक्ति पर विशेष बल भी दिया। किंतु इनके राम कबीर के निर्गुण राम ना होकर राजा दशरथ के ज्येष्ठ पुत्र थे। तुलसीदास ने जगत को केवल केवल राममय न कहकर सिया राममय कहा। सिया राममय सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग पानी। इन्होंने राम को ब्रह्मा तथा सीता को प्रकृति स्वरूप स्वीकार किया। इन्होंने राम भक्ति के द्वारा हिंदू समाज में शक्ति, विश्वास तथा आत्म आत्मचिंतन का संसार संचार किया। इन्होंने अपनी रचनाओं को लोकप्रिय बनाने के लिए उसमें मुसलमानों को की अरबी फारसी के शब्दों का भी प्रयोग किया। फिर मीराबाई आप देखेंगे, और मीराबाई कृष्ण प्रेम, और आप सभी जानते हैं इनके बारे में भी आप लोगों ने बचपन में कई कहानियां पढ़ी होंगी। यह मेड़ता के रतन सिंह राठौर की इकलौती पुत्री थी। इनका जन्म चौदह सौ निन्यानवे ईस्वी में लगभग मेड़ता की कुदकी नामक ग्राम में हुआ था। इनका विवाह उदयपुर के प्रसिद्ध राणा सागर के ज्येष्ठ पुत्र युवराज भोजराज से हुआ था। किंतु विवाह के कुछ वर्षों पश्चात राजकुमार भो, भोजराज की मृत्यु के कारण मीराबाई युवावस्था में ही विधवा हो गई। यह बाल्यकाल से ही कृष्ण भक्ति में की ओर आकृष्ट थी और पति की मृत्यु के पश्चात मीराबाई ने अपना संपूर्ण जीवन श्री कृष्ण की भक्ति में अर्पित कर दिया और प्राय यह कृष्ण की भक्ति में विभोर एवं आनंदमय होकर अन्य भक्तों और संतों के मध्य नित्य गान किया करती थी। और इनके इस कार्य से स्पष्ट होकर राज परिवार के सदस्यों ने विष देकर उन्हें मारने की कोशिश की, परंतु विष का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। तो वो कहते हैं ना कि आ, आज के समय में ना तो कोई मीरा बन सकता है और ना ही कोई कृष्ण बन सकता है। आप सोचिए कि उनका परिवार उन्हें विष दे देता है और आप सोचिए कि वो इतना भगवान को मानती थी कृष्ण को कि वो इस विष उन पर कोई प्रभाव नहीं कर पाता है। और आप सभी लोग मूवियों में देखते होंगे कि गीता का, गीता की कसम खाई जाती है गवाही देते समय। ये अब देखिए कहने की बातें हैं, ऐसा कहीं किसी कोर्ट में नहीं होता है। ये बात और जान लीजिए, वो एक समय होता था कि अगर कोई झूठी कसम खा लेता था तो वो जिससे भगवान सजा देते थे। आज तो आप देखिए झूठी कसमों पर ही पूरी दुनिया खड़ी हुई है। और मीराबाई की उपासना माधुर्य भाव की थी। वह अपने इष्ट देव श्री कृष्ण की भक्ति प्रियतम अथवा पति के रूप में किया करती थी। मीरा स्वयं कहती हैं कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोए हुए, पति सोई। इस प्रकार मीरा के विचार सूफियों के समान हैं और मीराबाई की तुलना हम प्रसिद्ध सूफी स्त्री राबिया से कर सकते हैं। मीरा के चार प्रमुख ग्रंथ माने जाते हैं, नरसिंह का मायरा, गीत गोविंद टीका, राम गोविंद और राग सोरठ। मीराबाई ने अपने पदों के माध्यम से कृष्ण भक्ति धारा में और अधिक तीव्रता प्रदान की। क्या प्रदान की? तीव्रता। फिर आप लोग नानक के बारे में पढ़ते हैं। सिख धर्म के प्रवर्तक गुरु नानक का जन्म चौदह सौ उनहत्तर में गुजरांवाला जिले के शरकपुर तहसील के तलवंडी नामक ग्राम में होता है। इनके पिता कालूचंद खत्री बुलार नामक एक जागीरदार की जागीरदार की सेवा में थे। इनके बाबा इनका विवाह 18 वर्ष की उम्र में सुलाखिन नामक कन्या से हो जाता है और जिसे श्रीचंद और लक्ष्मीदास नामक दो पुत्रों का जन्म होता है। इसमें आप देखेंगे श्रीचंद ने भविष्य में उदासी संप्रदाय का प्रचार किया और गुरु नानक का आरंभ से ही आध्यात्मिकता की ओर झुकाव था और इन्होंने गृहस्थ जीवन को आध्यात्मिक उन्नति के मार्ग में बाधा बाधक नहीं माना और गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए लोगों को उपदेश देते रहे और ये निराकार ईश्वर की उपासना में विश्वास रखते थे। इन्होंने धार्मिक आडंबरों की कटु आलोचना की और हिंदू मुस्लिम एकता पर इन्होंने बल दिया था। और बंदे एक सौ खा बंदे वंदे ये खुदाए के हिंदू मुसलमान, दावा राम रसूल कर लड़ दे बेईमान। ये किसने कहा था? सिख गुरु गुरु नानक देव ने। ठीक है, इन्होंने अपने एक मुस्लिम शिष्य मर्दाना मर्दाना के साथ संपूर्ण भारत, श्रीलंका, मक्का, मदीना आदि का भ्रमण किया था। इनके विचारों तथा उपदेशों को इनके शिष्यों ने एक ग्रंथ में संकलित किया जिसे आप लोग गुरु ग्रंथ साहिब कहते हैं। नानक एकेश्वरवादी थे। उन्होंने इन्होंने मूर्ति पूजा और ब्रह्मा बाह्य आडंबरों का खंडन किया। इनका मानना था कि ईश्वर एक ही है जो निराकार है और एवं सर्वत्र व्याप्त है। नामक वेदों और कुरानों में विश्वास नहीं करते थे और वे जाति पाति, ऊंच नीच, भेदभाव, तीर्थ यात्राओं, ब्राह्मणों, मुल्लाओं के विरोधी थे। वे मानव समानता में विश्वास करते थे। वे समाज की विभिन्न जातियों के मध्य विभिन्न जातियों के मध्य स्थित द्वेष भाव को नष्ट करना और उन्हें मानवता के सूत्र में बांधना चाहते थे और उन्होंने इन्होंने तत्कालीन सूफी संतों से भी वार्तालाप किया था। खालक बसे खलक में, खलक बसे रहो माह। और आप देखेंगे 1538 में इनकी मृत्यु हो जाती है। उनको मत आगे चलकर सिख समुदाय के रूप में विख्यात है। और अभी सबसे ज़्यादा इंसानियत आपको देखनी है तो आप देखिए सिख धर्म में आप लोगों को देखने को मिलेगी। आप देखते होंगे कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम होती है सबसे पहले आगे बढ़कर मदद के लिए सिख संप्रदाय आता है, सिख धर्म के लोग आते हैं। आप देखिए कि उनके लंगर बारह महीने चलते रहते हैं, जहाँ कोई भी खाना खा सकता है, कोई धर्म नहीं देखा जाता है। चैतन्य महाप्रभु बंगाल के महान भक्ति संत चैतन्य का जन्म ब्राह्मण कुल में आप देखेंगे 1485 में बंगाल के नदिया नामक ग्राम में हुआ था। अनेक हिंदू संतों की भांति इनका मन भी गृहस्थ जीवन में न लगा और यह घर परिवार घर बार त्याग कर भारत भ्रमण के लिए निकल पड़े। इन्हें गौरांग महाप्रभु तथा निमाई आदि नामों से भी जाना जाता था। चैतन्य महाप्रभु ने भगवान श्री कृष्ण की भक्ति पर विशेष बल भी दिया। चैतन्य महाप्रभु का विश्वास था कि मनुष्य प्रेम, भक्ति, नृत्य नृत्य संगीत के द्वारा ईश्वर में लीन हो सकता है। इस प्रकार नृत्य एवं संगीत उनकी भक्ति का विशेष अंग बन गया था और इसे सामूहिक रूप से संकीर्तन कहा गया। और चैतन्य जाति, जातीय भेदभाव, अंधविश्वासों, पशु बलि, मदिरापान आदि के विरोधी थे। ये पर्याप्त पर्याप्त समय वृंदावन में रहे और शेष जीवन जगन्नाथपुरी में बिताया इन्होंने। चैतन्य महाप्रभु ने मानव के आचरणों की शुद्धता पर विशेष बल दिया। शीघ्र ही चैतन्य महाप्रभु का नाम बंगाल में विख्यात हो गया और बहुत से व्यक्तियों ने इन्हें अपना गुरु स्वीकार किया और इनके उपदेशों के अनुसार आचरण करने लगे और 1533 में इनकी मौत हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये रहा आपका जो पंद्रहवीं और सोलहवीं सदी में आप लोग धार्मिक आंदोलन देखते हैं ना, उसकी कहानी। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के धार्मिक आंदोलन जो भी रहे उन्हीं की बात हो गई। चलिए तो आप लोग एंजॉय करिएगा। अगली क्लास में हम लोग क्षेत्रीय जो राजवंश हो गए ना, उन पर हम लोग एक ओवरव्यू लेंगे, उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे।